दोस्तों नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम लोग आज के न्यूज़पेपर के इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल्स को देखेंगे जो हमारे बीपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट है। आज का जो पहला न्यूज़ है वो है कि आज फेज़ फोर इलेक्शन चालू हो गया है, छियानवे सीट के लिए वोटिंग हो रही है और बिहार में भी इंपॉर्टेंट प्लेसेस में आज वोटिंग हो रही है। कंप्लीट पॉलिटिकल न्यूज़ है, इग्नोर करना है, बस इन्फॉर्मेशन लेना है क्या चल रहा है। अभी देखो ये इंपॉर्टेंट है, integrated command structure plan to set vice C D S deputy C D S with clear roles. अभी एक थिएटर कमांड होता है और जो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस है वो काफ़ी दिनों से थिएटर कमांड को बनाने की चर्चा हो रही थी। जब सी डी एस आए थे बिपिन रावत साहब तो उन्हीं ने थिएटर कमांड बनाने की शुरुआत भी की थी और उसके लिए काफ़ी इनिशिएटिव्स लिए थे। तो थिएटर कमांड होता क्या है? अभी जैसे इंडियन आर्मी है वो ऑपरेट कर रही है, उनका अपना कमांड है, एयरफोर्स है उनका अपना कमांड है, नेवी है उनका अपना कमांड है। अब ये तीनों जो हैं सबके अपने अपने एयर चीफ, आर्मी के होंगे chief of army staff, air force के चीफ होंगे, फिर नेवी चीफ होंगे। ये तीनों रिपोर्ट करेंगे मिनिस्टर ऑफ डिफेंस को, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को। इसके अंदर जो कमांड होगा वो आर्मी का कमांड जो होगा वो एयरफोर्स से इंडिपेंडेंट होगा, आर्मी का कमांड नेवी से इंडिपेंडेंट होगा। लेकिन जो थिएटर कमांड बनेगा उसमें एक सिंगल कमांड रहेगा, इस, इसके अंदर ही एयरफोर्स, आर्मी और नेवी रहेगी। तो ऑपरेशनल लेवल पे ये कमांड डेवलप करने से जो रिसोर्सेज हैं तीनों आर्मी, तीनों आर्म फोर्सेस की, उसको कंसोलिडेट करके एक बहुत अच्छा रिसोर्स बनाया जा सकता है और ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज़ को इन्हांस किया जा सकता है। जो लॉजिस्टिक्स है उसको इम्प्रूव किया जा सकता है, जो एफिशिएंसी है आर्म फोर्सेस की उसको इंक्रीज़ किया जा सकता है। इसलिए थिएटर कमांड्स की बात होती है। यहाँ पे एक वर्ड यूज्ड है रॉबिन हुड इकोनॉमिक्स। इसका इस्तेमाल किया जा सकता है जहाँ भी फ्रीबीज का क्वेश्चन आए, ठीक है, जहाँ भी फ्रीबीज के रिलेटेड क्वेश्चन आए या सब्सिडी वाला कुछ क्वेश्चन आए, तो इस, इसके क्रिटिसिज्म में, है ना, क्रिटिसिज्म में लिखा जा सकता है कि रॉबिन हुड इकोनॉमिक्स एक लॉन्ग टर्म गेम नहीं है। रॉबिन हुड क्या होता है कि जो अमीर लोग हैं उससे पैसा लिया और गरीब लोग को दान कर दिया। तो सरकार क्या करती है, जिसके पास ज़्यादा पैसा है उस पर थर्टी परसेंट इनकम टैक्स लगाई और सब्सिडी के फॉर्म में पाँच किलो अनाज गरीब को दे रही है। तो रॉबिन हुड इकोनॉमिक्स ही है। तो ये ज़्यादा टाइम तक चलने वाला नहीं है, ठीक है। तो जब भी हम फ्रीबीज और सब्सिडी का आंसर लिखेंगे तो उसमें जो क्रिटिसिज्म लिखना हो उसमें रॉबिन हुड इकोनॉमिक्स की हम बात कर सकते हैं। बहुत अच्छा कीवर्ड है ये।
यहाँ पे नेपाल ने अभी क्या किया है कि सौ रुपये के नोट पे, ये इंपॉर्टेंट है हमारे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए बिकॉज हमारा नेपाल इमीडिएट नेबर है बिहार का, और इंडिया नेपाल रिलेशंस में जो खटास है उस खटास को और कैसे बढ़ाया जा रहा है due by some vested interests और जो हमारे अदर नेबरिंग कंट्रीज हैं उनके द्वारा। तो ये न्यूज़ जो है उसी चीज़ को सप्लीमेंट करेगा और इंडिया नेपाल के बीच में जो तलखी है रिलेशंस में उसको अगर हमको सब्सटेंशिएट करना होगा तो हम लोग इस आर्टिकल का सहारा ले सकते हैं। अभी क्या हुआ है कि नेपाल ने जो सौ रुपये का अपना नोट रिलीज़ किया है उसमें बहुत सारे हिस्से जो जैसे लिम्पियाधुरा है, लिपुलेख और काला पानी, तीनों अभी जो है वो भारत के पास है, लेकिन नेपाल उसको अपना बताती है। तो इस जो नया उन्होंने नोट निकाला है उस नोट में इन तीनों इलाकों को उन्होंने अपना बता के निकाल दिया है। तो इस पे भारत जो है अपने मिनिस्ट्री के थ्रू इसका क्रिटिसिज्म किया, लेकिन अब चूंकि क्या है कि नेपाल इमीडिएट नेबर है, इस नेपाल में अभी चाइना, पाकिस्तान, इन सब का बहुत इन्फ्लुएंस हो रहा है कि नेपाल को इंडिया के अगेंस्ट रखा जाए, क्योंकि इंडिया की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी रहती है कि इंडिया अगर कुछ भी करेगा तो नेपाल को प्रायोरिटी में रख के करेगा। लेकिन अगर नेपाल साथ ना दे तो स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी मुश्किल हो जाएगा भारत के लिए अगर चाइना जैसी ताकत नेपाल में अपना मिलिट्री बेस बना ले या उनके एयरफोर्स को लॉजिस्टिक सपोर्ट मिल जाए नेपाल में। तो इन सबसे प्रिवेंट करने के लिए इंडिया नहीं चाहता है कि जो भी इंडिया की एडवर्स कंट्रीज़ हैं वो नेपाल के साथ अच्छा रिलेशन रखे। लेकिन ये जो सिचुएशन हुआ है ये कभी नेपाल अपनी मर्जी से नहीं करता था, लेकिन जो रिजीम चेंज हुआ उसके बाद जो नई सरकार बनी वो सरकार जो है कहीं ना कहीं भारत के बीच में जो रिलेशन है उनका उसको थोड़ा सा लूजन करने की कोशिश कर रहा है। तो इसी में है कि जो प्रेसिडेंट के एडवाइज़र हैं उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया कि आप सौ रुपये के नोट पे ए, इंडिया के एरियाज़ को दिखाना सही नहीं है, और इन वो, वो बात उन्होंने ये भी कहा कि I oppose the move as former governor of the Rashtra Bank and not as the adviser to president, but फिलहाल उन्होंने प्रेसिडेंट के एडवाइज़र से रेजिग्नेशन दे दिया है। ये न्यूज़ आर्टिकल है, ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है हमारे G S two section three point of view से, जब हम साइबर सिक्योरिटी की बात करते हैं और साइबर सिक्योरिटी में किस तरह से चीज़ें बदल रही हैं। और हम लोग साइंस टेक का भी एक हमारा क्वेश्चन आता है कि साइंस टेक का हमारे डेली लाइफ्स पे क्या रोल है, तो इस साइंस टेक के डेली लाइफ्स में नेगेटिव रोल जो है उसमें इस आर्टिकल को यूज़ किया जा सकता है। इसमें ऐसा है कि जो चिल्ड्रन है उनका अभी इंटरनेट पे एक्सेस बढ़ गया है।
तो हमारे घर में, क्लासरूम में ये बातें होनी चाहिए कि एक बच्चों को, बच्चे को इंटरनेट में जो कुछ देखना है तो क्या देखना है, क्या सही है क्या गलत है, है ना, क्योंकि उनके पास उतनी एज में जजमेंटल चीज़ें कम होगी और वो चीज़ों को सही और गलत नहीं आंक सकते हैं। तो इस पे राइटर ये कहते हैं कि जस्टिस स्वर्णकांत शर्मा ने कहा था कि minors must be equipped with the knowledge and tools to navigate online interactions safely and recognise the potential risks that lurk in the cyber space. कहने का मतलब कि साइबर स्पेस में जो भी इश्यूज हो रहे हैं तो उसको टैकल करने के लिए इन बच्चों को टूल्स होने चाहिए, उनको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि हम ये ओपन करेंगे तो ऐसा हो जाएगा। अभी क्या है, कोई वेबसाइट देखेंगे वो डॉट कॉम करके डाल तो देंगे, लेकिन ये, ये वेबसाइट जो है यहाँ पे अगर मालवेयर है, ठीक है, तो क्या होगा, वो मालवेयर उनके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा, उनका सिस्टम कंप्रोमाइज़ हो जाएगा, पैसा देना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें हैं उससे रिलेटेड, बैंकिंग फ्रॉड्स हो सकते हैं। तो इसके लिए माइनर को उसके लिए अवेयर करना ज़रूरी है। और अभी भी हम जानते हैं कि इंटरनेट जब से इवॉल्व हुआ है तब से इसका जो इन्फ्लुएंस है, इसका जो इफ़ेक्ट है सोसाइटी पे, अलग-अलग उम्र के लोगों पे कैसा पड़ता है, वो समय के साथ और इवोल्यूशन हो रहा है उसका, वो उसका कांस्टेंट प्रभाव नहीं है। तो चिल्ड्रन पे क्या असर पड़ रहा है वो तभी पता चलेगा जब इस पर थोड़ी और स्टडी की जाए। राइटर यहाँ पे ये भी बात बोलते हैं कि जो नाइन्टीज़ के हैं, ठीक है, तो नाइन्टीज़ के जो हैं उनका जन्म हुआ तो वो उन्होंने एक टाइम ऐसा जिया है जहाँ मोबाइल इंटरनेट वगैरह कुछ नहीं था, नथिंग वाज देयर, एक बेसिक लैंडलाइन फ़ोन था। अभी जो 2000 के बाद जो जन्म लिया है लोगों ने, तो क्या हुआ, उन्होंने होश संभाला 2013-14 तक। जब होश संभाला तो वो इंटरनेट अपने सामने देखते हैं, तो इंटरनेट के बिना जीना उनको आता ही नहीं है। तो उसको किस तरह से परसुएड करके इंटरनेट के जो इंक्रीजिंग डेंजर्स हैं, चाहे वो पॉक्सो रिलेटेड हो या डेटा प्रोटेक्शन रिलेटेड हो, उनसे कैसे प्रोटेक्ट किया जाए, उसके लिए ज़रूरी है कि कुछ रेगुलेशंस बनाए जाएं। इन कंसर्न्स के लिए तरीके से एक एक्ट आए, ठीक है, कि अगर कोई माइनर है तो उसको अगर एंट्री भी मिलेगी, कोई भी वेबसाइट है उसको रेटिंग दी जाएगी। अगर थर्टीन ईयर से एज ज़्यादा है या सिक्सटीन ईयर से ज़्यादा है, एटीन ईयर से ज़्यादा, इस तरह की रेटिंग होनी चाहिए वेबसाइट्स पे। इस तरह की चीज़ें की जा सकती हैं ताकि माइनर्स का जो इंटरनेट से एक्सेस है तो उनकी लिमिटेड अवेयरनेस, लिमिटेड नॉलेज से उनके, आ, उनके कंप्यूटर को या कहे तो उनके पर्सनल लाइफ में भी ज़्यादा मेंटल हरासमेंट ना हो, फिजिकल ट्रॉमा है, साइबर बुलिंग है, ब्लैकमेल है, ये सब ना हो। इसको अवॉइड करने के लिए क्या-क्या इनिशिएटिव्स लेने जाना चाहिए वो इस आर्टिकल में कंप्लीट लिखा हुआ है। देखो आज का जो इंडियन एक्सप्रेस था ना, इसमें बिल्कुल भी कुछ भी नहीं ऐसा है जो इंटरेस्ट से कुछ करने लायक है, है ना। तो इसलिए हम लोग, अ, हिंदू के कुछ आर्टिकल्स को देखेंगे, क्योंकि हिंदू के आर्टिकल्स काफ़ी अच्छे हैं, एक दो आर्टिकल्स उनको हम लोग देखेंगे।
देखो, legal services authority, legal services authority की अपने संविधान में चर्चा कहाँ है? हमारे अपने संविधान में चर्चा है डीपीएसपी में, directive principles of state policy. इस directive principle of state policy में एक ऐसा आर्टिकल है, ठीक है, ये आर्टिकल क्या कहता है कि जो भी ज़रूरतमंद है, जो भी गरीब हैं, उनके लिए फ्री लीगल सर्विसेज दी जाएंगी, ठीक है। तो उसके लिए एक नालसा बनाया गया और उसके तहत एक नालसा एक्ट भी आया था, नालसा एक्ट आया था। तो आपको अभी इसमें कमेंट करना है कि डीपीएसपी का कौन सा आर्टिकल है जो लीगल सर्विसेज अथॉरिटी को का राइट देता है। दूसरा चीज़ आप ये लिखेंगे कि क्या ये जो डीपीएसपी में लिखा हुआ है ये संविधान जिसमें बना था उस समय का ही है या किसी अमेंडमेंट से ऐड किया गया है। अगर किसी अमेंडमेंट से ऐड किया गया है तो वो अमेंडमेंट का नंबर कौन सा है। पहला चीज़ आपको रिप्लाई करना है, कमेंट बॉक्स में लिखना है कि कौन सा आर्टिकल है जो लीगल सर्विस अथॉरिटी को प्रमोट करता है, लीगल सर्विस अथॉरिटी की बात करता है। इस लीगल सर्विस अथॉरिटी को बात करने का जो आर्टिकल है वो कौन से अमेंडमेंट में ऐड किया गया है या फिर संविधान में पहले से था। ये चीज़ आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है ताकि पता चले कि you are taking part in our daily newspaper discussions. यहाँ पे कस्टोडियल टॉर्चर की बात हो रही है। जब भी कोई अपराधी है उसको पुलिस अरेस्ट करती है, क्या काम होता है उसका? पुलिस अरेस्ट करके ले गई उसको थाने में, थाने में जो टेम्पररी एक जेल बनाया रहता है वहाँ पर रखा जाता है, फिर उसको अर्जेंटली, अर्जेंटली और विद इन 24 आवर्स उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है। उसके बाद जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट है वो इस बात का अधिकार देंगे पुलिस को कि उस अपराधी को क्या वो रिमांड पे ले सकती है, चाहे पुलिस रिमांड पे ले या फिर जुडिशियल रिमांड में जाए। तो इस रिमांड के अंदर, पुलिस रिमांड के अंदर अगर उसकी डेथ हो जाती है तो उसको हम लोग बोलते हैं कस्टोडियल डेथ। और उस कस्टडी के अंदर जो टॉर्चर्स होते हैं, may be for valid reasons, may be for, uh, beyond, uh, for things beyond control of the police, तो क्या होगा, कस्टोडियल टॉर्चर वाला केस होता है। तो यही कस्टोडियल टॉर्चर वही होता है कि जब मुजरिम जो है पुलिस के कंट्रोल में रहता है, कस्टडी में रहता है, लेकिन उस पर अगर टॉर्चर हुआ, उसकी डेथ हो गई तो कस्टोडियल डेथ कहलाया, या उस समय को जो टॉर्चर है उसको कस्टोडियल टॉर्चर कहलाया। अब यहाँ पे एक न्यूज़ है शिवकाशी के बारे में। शिवकाशी हमको पता है कि यहाँ पे जो भी फायर क्रैकर्स होते हैं उसकी बहुत बड़ी इंडस्ट्री फ्लोरिश करती है शिवकाशी में। लेकिन आए दिन हम सुनते हैं कि शिवकाशी में कि एक ब्लास्ट हो गया, सैकड़ों घर जल गए, है ना। तो ये क्यों हो रहा है? अगर कहीं पे कोई इंडस्ट्री है तो उस इंडस्ट्री से रिलेटेड रेगुलेशंस को टाइट करने की ज़रूरत है।
अभी क्या हो रहा है कि वहाँ पे जो भी केमिकल्स यूज़ होते हैं उसको जैसे तैसे स्टॉक कर दिया जाता है, ठीक है। जो उस केमिकल का यूसेज है उसको एक सर्टेन एरिया में यूज़ ना करके इस एरिया से बाहर यूज़ किया जाता है due to any of the reasons. उसके कारण क्या होता है कि उस, वो केमिकल हर, हर जगह फैल गया। अब एक जगह आग लगा तो वो कैस्केडिंग इफेक्ट होगा ना उसका, पेट्रोल में देखते हो आग लगाते हैं तो बढ़ जाता है। सिमिलरली यहाँ होगा, वो आग बढ़ता चला जाएगा तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। फिर इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, एक छोटी झोपड़ी में अगर पटाखा बना रहे हैं तो जलने की प्रोबेबिलिटी तो ज़्यादा रहेगी ही उसकी, है ना। तो ये ज़रूरी है कि सेफ्टी नॉर्म्स का वायलेशन ना हो, क्योंकि हम इंडस्ट्री प्रमोट करने की बात करते हैं, लेकिन इंडस्ट्री प्रमोशन कभी भी सेफ्टी को कॉम्प्रोमाइज़ करके नहीं की जा सकती है। तो वहाँ के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो है अभी इस इंडस्ट्री को रेगुलेट करने के लिए और तहकीकात कर रहे हैं और रेगुलेट करने के लिए और भी दिशा निर्देश दे रहे हैं। हमारे लिए इससे ज़्यादा ज़रूरत का नहीं है कुछ। ये आर्टिकल देखो, ये है कि government to spend 2 crore per kilometre on roads along China border. ठीक है, 2 करोड़ पर किलोमीटर खर्च होगा सरकार का चाइना बॉर्डर के पास बनाने में। तो एक प्रोग्राम है इससे रिलेटेड, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। तो इस प्रोग्राम के बारे में आपको एटलीस्ट एक बार विकिपीडिया में पढ़ लेना कि वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम होता क्या है। अभी वीडियो पॉज करके वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के बारे में पढ़ लो, फिर यहाँ से स्टार्ट कर लेना। Talks should resume between the fishing community of Tamil Nadu and northern province. अभी क्या हो रहा है कि ये वाला जो एरिया है, यहाँ श्रीलंका है, यहाँ तमिलनाडु है, तो ये वाला जो जोन है, ये वाला जो जोन है, ये बहुत कॉन्टेंशियस जोन है, क्योंकि अगर इसको थोड़ा हम लोग अगर जूम करके देखें तो ये रीज़न जो है, यहाँ पे श्रीलंका बोलता है हमारी भी ज़मीन है, इंडिया बोलता है हमारा भी स्पेस, ज़मीन स्पेस है, मतलब जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है वो है। तो इसमें एक एक आध दो आइलैंड ऐसे हैं जो बहुत कंट्रोवर्शियल हैं। जैसे एक आइलैंड का नाम आता है कच्छतीवु आइलैंड। तो ये बोन ऑफ कंटेंशन रहता है इंडिया और श्रीलंका के बीच में। तो इंडिया श्रीलंका के बीच में जब भी कोई न्यूज़ आए तो उसको पढ़ना है और उसको उस एंगल से देखना है कि अगर इंडिया श्रीलंका से रिलेटेड कोई भी मेंस का क्वेश्चन आए तो उसको जब हम अटेम्प्ट करेंगे तो जो इंडिया श्रीलंका के बीच में तलखी है, जो चैलेंजेस हैं, उसमें हम कच्छतीवु आइलैंड को लिख सकते हैं, फिशरमैन के इश्यूज़ को लिख सकते हैं कि आए दिन दोनों कंट्रीज़ के फिशरमैन को अरेस्ट कर लिया जाता है दोनों की नेवी पुलिस के द्वारा। उससे क्या होता है कि फ्री शिपिंग जो है, फ्री फिशिंग जो है वो नहीं हो पाती है, है ना। तो एक कच्चतीवु इशू जो है, और ये इशू जो है हमेशा से ये भारत का डोमेस्टिक इशू है, लेकिन ये फिशरमैन वाला, लेकिन ये जो है भारत का जो भी रिलेशंस है श्रीलंका को, उससे इन्फ्लुएंस करता है, क्योंकि तमिलनाडु गवर्नमेंट जो है प्रेशराइज करती है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि ऐसे एक्शंस ना लिए जाएं जो तमिलनाडु के सिटीजन्स के अगेंस्ट हों या श्रीलंका के पक्ष में हो। तो कहीं ना कहीं हम बायलेटरल लेवल पे श्रीलंका के साथ सही से बात नहीं कर पाते due to our domestic compulsions. Another article, with neighbour like China we have to learn to compete. ये जयशंकर साहब ने कहा है कि चाइना देखो क्यों राइज किया है। चाइना की अभी अगर हालत देखो तो वहाँ ऐसी हालत है कि वहाँ की डेमोग्राफी अभी क्रॉस कर चुकी है, वहाँ एवरेज एज जो है वो 45 से ऊपर है, मतलब आने वाले 15-20 साल के बाद वहाँ सब बूढ़े हो जाएंगे, मैक्सिमम लोग बूढ़े हो जाएंगे। तो जो उनका प्रोडक्टिव एज था उनको उन्होंने बखूबी इस्तेमाल किया। कैसे? तो they developed huge manufacturing industries. अभी किसी भी कंट्री को, किसी भी प्रदेश को अगर डेवलप करना है तो उसको मैन्युफैक्चरिंग पे ध्यान देना ही पड़ेगा। रीज़न ये है कि मैन्युफैक्चरिंग जो है हाईएस्ट रिसोर्स यूटिलाइजिंग इंडस्ट्री है। सिर्फ मैन पावर और कंप्यूटर एसी लगाने से काम नहीं चलता, वहाँ पे हज़ारों लाखों चीज़ लानी पड़ती हैं तब जाके एक इंडस्ट्री बनाई जाती है, इंडस्ट्री को चलाया जाता है। दूसरा, जितना रोज़गार एक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री देगा उतना रोज़गार एक आईटी कंपनी या सॉफ्टवेयर कंपनी या वाइट कॉलर कंपनी जो बोलते हैं, जो सिर्फ स्किल्ड लेबर को दे सकते हैं जॉब। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री क्या है, उनको भी जॉब देगा जो अनस्किल्ड हैं, जो सेमी स्किल्ड हैं, जो आईटीआई प्रोफेशनल्स हैं, है ना, जो फोरमैन है, उनको भी जॉब मिलेगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, उनको जॉब नहीं मिलेगा। तो मैन्युफैक्चरिंग ऐसा सेक्टर है जो एक लार्ज सेगमेंट को अपने अंदर ये करता है। तीसरा चीज़ कि जैसे ही मैन्युफैक्चरिंग डेवलप होता है तो उस मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जहाँ डेवलप है उसके सराउंडिंग में पूरा एरिया जो है धीरे धीरे अर्बनाइज होने लगता है। क्यों? क्योंकि लोगों का इनकम बढ़ता है, लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ता है। इस इंडस्ट्री में जगह जगह से लोग काम करने आए होंगे तो उनको देख के भी बहुत सारी चीज़ें चेंज होती हैं, एक डेमोग्राफी चेंज होता है, एक जो है इकोनॉमिक प्रोग्रेस की बात जो होती है तो यहीं से शुरुआत होती है। तो चाइना ने ये कर दिया। अब अगर हमको चाइना से कम्पीट करना है तो हमको मैन्युफैक्चरिंग पे खासा ध्यान देना पड़ेगा। और ये बात प्रधानमंत्री जी ने पहले टर्म से ही स्टार्ट कर दी थी मेक इन इंडिया लाके। उन्होंने डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग की बात की, ठीक है। फिर मैन्युफैक्चरिंग जो है वो यही कहना चाह रहे हैं कि मैन्युफैक्चरिंग जो है चाइना का बेस है और चाइना से कॉम्पीट करना हमारे लिए ज़रूरी है आज के टाइम पे, अगर हमको और ज़्यादा अपने आप को इवॉल्व करना है तो, राइट। चलो अब एक लास्ट आर्टिकल देखते हैं, हिंदू का ही है वो, मॉडेस्ट रिबाउंड। ये आर्टिकल बोल रहा है स्लो इंडस्ट्री आउटपुट के बारे में। तो हमको समझना होगा कि किसी भी इंडस्ट्री का आउटपुट स्लो क्यों होगा, है ना। सबसे पहला तो क्या होगा, जो रॉ मटेरियल्स मिलते हैं इंडस्ट्री को उनका सप्लाई कम हो जाएगा। रीज़न, रेगुलेशंस बढ़ गए। रीज़न, जैसे यूरोप से हम कुछ रॉ मटेरियल ला रहे हैं, स्वेज कैनाल में प्रॉब्लम हो गया, अब हमको पूरा Cape of Good Hope move करके आना पड़ रहा है, मेरा ट्रांजिशन टाइम बढ़ गया, उससे क्या हुआ, मेरा इंडस्ट्रियल आउटपुट पे असर पड़ेगा, रॉ मटेरियल पे असर पड़ेगा। दूसरा, लेबर का समस्या, स्ट्राइक हो गया, बीमारी फैल गई, लोग नहीं आ रहे काम पे, उनको सही से उनका मेहनताना नहीं दिया जा रहा है, तो वो एफिशिएंटली काम नहीं कर रहे हैं। तीसरा सबसे बड़ा रीज़न जो होता है वो मार्केट। मार्केट अगर स्लगिश है, स्लो मार्केट है, लोगों के पास कैपिटल नहीं बचा है अभी कि हम इंडस्ट्रियल जो प्रोडक्ट्स हैं उसको बाय करें, उसको कंज्यूम करें, तो लोगों का कंज्यूमर बिहेवियर जो है जितना कम होगा, इंडस्ट्रियल आउटपुट भी उतना कम होगा। इंडस्ट्री आउटपुट अगर कम होगा तो इसका असर डायरेक्ट पड़ेगा एम्प्लॉयमेंट पे, इसका असर डायरेक्ट पड़ेगा जॉब्स पे, है ना। तो इस पे खासा ध्यान देने की ज़रूरत है और सरकार ध्यान भी देती है और तरह तरह बहुत सारे इंडेक्सेस हैं इसको मापने के लिए, है ना। तो आज के न्यूज़पेपर में इतना ही, आज कुछ भी ऐसा नहीं था जो अभी ऐसे ही चलेगा दस पंद्रह दिन और उसके बाद जून से बढ़िया आर्टिकल आना सब शुरू होगा, जो इरेलीवेंट न्यूज़ है वो कम आएगा थोड़ा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।